aryan khan को बेल दिलाने का जो मुद्दा है वो अब सिर्फ सतीश मान शिंदे या सेशंस कोर्ट का ही नहीं रहा, बल्कि अब ये मुद्दा कई सारे पॉलिटिशियंस का भी बन गया है। इस मामले में कई पॉलिटिशियंस aryan khan के सपोर्ट में आए हैं और कहा जा रहा है कि ncb ने इन बच्चों को टारगेट किया है। ऐसे में आज एक पॉलिटिशियन सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं aryan khan को बेल दिलाने के लिए। ये पॉलिटिशियन पिछले कुछ दिनों से ncb पर निशाना साध रहे थे और कह रहे थे कि ncb ने ये जो कुछ भी कार्रवाई की है, ये cruise की जो ड्रग रेड है, इसकी CBI जांच होनी चाहिए। और आज ये पॉलिटिशियन सुप्रीम कोर्ट में अपनी याचिका दायर कर चुके हैं। ये पॉलिटिशियन है शिवसेना के लीडर किशोर तिवारी, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दर्ज करते हुए कहा है कि aryan khan के मौलिक अधिकारों का हनन किया जा रहा है, इसीलिए aryan khan को बेल दी जाए। आपको बता दें कि कल सुनवाई होने वाली है आर्यन की बेल पर, उसी से पहले सुप्रीम कोर्ट में इस तरह की याचिका दर्ज हुई है। उन्होंने अपनी याचिका में ये भी कहा कि ncb ने ये जो रेड की है इसकी जांच होनी चाहिए और CBI इसकी जांच करे कि ये रेड किस हद तक सही है, क्योंकि जाहिर सी बात है इस रेड में कई ऐसे लोग सामने आए हैं जिनका ncb से लेना देना नहीं है, जिनका ड्रग्स से लेना देना नहीं है, कोई बीजेपी से जुड़ा है, कोई प्राइवेट डिटेक्टिव है, तो कोई ncb के जोनल हेड समीर वानखेड़े का दोस्त है। ऐसे में इन सभी लोगों की स्ट्रिक्ट तरीके से जांच होनी चाहिए। आपको बता दें कि कल ही खबर आई थी कि आर्यन को 20 तारीख को जेल से निकलवाने के लिए shahrukh khan जो कुछ कर सकते हैं वो कर रहे हैं। उन्होंने अपनी लीगल team को भी स्ट्रॉन्ग कर दिया है और इसके साथ ही जिस तरीके का प्रेशर बढ़ रहा है, जिस तरीके से एक के बाद एक पॉलिटिशियंस इस मामले में आ रहे हैं, तो जाहिर सी बात है प्रेशर ncb पर ज़बरदस्त है। इधर ncb की नाक का सवाल ये हो गया है कि अगर aryan khan के खिलाफ कुछ नहीं मिला तो एक बार फिर से यही बात हो जाएगी कि बस हाई प्रोफाइल लोगों को arrest करते हैं, उनको जेल में डालते हैं, उन पर ड्रग्स का इल्ज़ाम लगाते हैं, लेकिन एविडेंसेस कुछ नहीं मिलते हैं। इस वक्त ncb aryan khan के व्हाट्सएप चैट पर जोर दे रही है। इसके अलावा कुछ पेडलर्स को और कुछ लोगों को arrest किया है इस ड्रग्स मामले में। ncb मानकर चल रही है कि एक इंटरनेशनल ड्रग रैकेट का हिस्सा है aryan khan.